किस्त नंबर चार। फ़ाइका ने तलावत के बाद कुरान पाक रखा ही था कि बाहर मुसलसल घंटी बजने लगी। खुदा खैर करे, इस वक्त कौन आ गया? फ़ाइका ने दहल कर इब्राहिम को देखा। मैं देखता हूँ। वो जूता पहन कर बाहर की तरफ बढ़े तो रहा फ़ाइका से भी नहीं गया। अभी बरामदे में ही पहुंची थी कि दानियाल और समीना भुखलाए हुए अंदर आए। क्या हो गया दानियाल? है तो है तुम इतनी सुबह? हैरान परेशान इब्राहिम उनके पीछे थे। साइम कहाँ है? कैसा खा जाने वाला अंदाज था। फ़ाइका दहल सी गई। क्या हुआ साइम का क्यों पूछ रहे हो? फ़ाइका, तुम्हें खुदा का वास्ता है, बता दो उन दोनों को कहाँ छुपाया है। समीना ने हाथ जोड़ दिए। सारी अकड़ तो बेटी के साथ रुखसत हो गई थी। किन दोनों को? अनजान मत बने, दानियाल चिल्लाया। वो दोनों घर से भाग गए हैं, खुदा उन्हें गारत करे। बद्दुआएं मत दो। फ़ाइका तड़प उठी। हमें क्या पता किसके साथ भागी है। साइम को तो कई दिन हुए हम उसके नाना के घर भिजवा चुके हैं। मुझे आपकी बात पर यकीन नहीं। दानियाल दीवाना वार आगे बढ़ा। वो एक एक कमरा देखने लगा। किसी ने उसे रोकने की कोशिश नहीं की। समीना बैठ के रोने लगी। फ़ाइका ने इब्राहिम को देखा। अब्बा जी को कॉल करके साइम का पूछो। इब्राहिम के लहजे में कई खदशात बोल रहे थे। फ़ाइका को गुस्सा आ गया। आप भी हद करते हैं, इनकी बेटी की मंगनी बगैर किसी डिस्टर्बेंस के हो जाए। हमने साइम को दूसरे शहर धक्का दे रखा है और आप कहते हैं। जो कहा है वो करो। इब्राहिम के लहजे में हल्की सी सख्ती इधर आई। फ़ाइका ने होंठ चबाते हुए मोबाइल तलाशा और उनके पास आकर नंबर मिलाने लगी। दानियाल घर को खाली पाकर उनके पास आ खड़ा हुआ। बंद मुट्ठी खोलता बंद करता वो कितना मुस्तरब था, साफ दिखाई देता था। इब्राहिम साहब, ये वक्त पर्दे डालने का नहीं है। हमारे घर की इज्जत दाव पर लगी है। अगर कुछ पता है तो प्लीज़ बता दें। अब्बा जी अस्सलाम वालेकुम। इब्राहिम की तवज्जो फ़ाइका की तरफ हो गई। उन्होंने बस दानियाल के कंधे पर हाथ रखा था। मेरी साइम से बात करवा दें। फ़ाइका के लहजे में पूरा यकीन था, जैसे अब फ़ोन साइम के हाथ में जाएगा और वो अगले लम्हे उसकी आवाज़ सुन रही होंगी। मगर अब्बा जी की बात सुनकर उनकी रंगत फूक हुई। उनकी रंगत देखकर इब्राहिम का दिल धक से रह गया। साइम तो कल ही वापस आ गया था, उन्होंने मरे मरे लहजे में बताया। ये सुनकर समीना ने मज़ीद ऊंची आवाज़ में रोना शुरू कर दिया। देखा, मैं कह रहा था इतना पारसा नहीं है आपका बेटा कि शराफत से वहाँ बैठा रहता। वो आया और ज़ेबी को वरगला कर साथ ले गया। वो पारसा नहीं तो क्या तुम्हारी ज़ेबी पारसा है? वो क्यों भागी? नन्ही बच्ची है जो टॉफ़ी की लालच में साथ चल दी। फ़ाइका फट पड़ी। इस नई अफताद ने सबको भुखला दिया था। कसूरवार दोनों बच्चे थे और दोनों घर एक दूसरे पर इल्ज़ाम रख रहे थे। खुदा के लिए आप लोग चुप हो जाएं। इब्राहिम ने बुलंद आवाज़ में दोनों ख़वातीन को खामोश करवाया। क्या ये वक्त आपस में लड़ने झगड़ने का है? अगर आपके घर की इज्जत दाव पर लगी है तो मेरा बेटा भी मुश्किल में पड़ सकता है। हमें मिलकर उन्हें ढूंढना है। साइम उसे लेकर कहाँ जा सकता है ये सिर्फ आप लोग बता सकते हैं। दानियाल के दिमाग ने काम करना शुरू कर दिया था। मेरा मोबाइल लाओ, मैं उसके दोस्तों से पता करता हूँ।
इब्राहिम ने फ़ाइका से कहा तो वो नागवारी से समीना को देखती अंदर की तरफ बढ़ गई। तभी रोशाने हाँफती कांपती भागती हुई आई। अम्मी, दानियाल जल्दी घर चलें, अब्बू को ना जाने क्या हो गया है। घर से भागने वाले ये थोड़ी सोचते हैं कि पीछे घर वालों पर क्या गुजरेगी। सुबारिया कमरे में मौजूद अकलौते पलंग पर चौकड़ी मारे दीवार से टेक लगाए दोनों हाथ गोद में रखे खामोशी से सामने बैठे Saim को देख रही थी, जो बेड के किनारे दोनों पाँव टिकाए कुर्सी पर बैठा मोबाइल पर मसरूफ़ था। ये मुराद के घर का सर्वेंट क्वार्टर था। मुराद को कायल करना कि वो उन्हें चंद घंटों के लिए यहाँ ठहरने दे बहुत मुश्किल मरहला था और Saim ही जानता था कि उसने मुराद को किन दिक्कतों से बनाया था। मुराद के घर वाले कहीं गए हुए थे और Saim जानता था कि मुराद घर में अकेला होगा। दोनों रात के दो बजे वहाँ पहुँचे थे। मुराद चौकीदार की नज़र से बचाकर उन्हें अंदर लाया था। उन्हें सुबह पाँच बजे की ट्रेन से निकलना था और तब तक के लिए ये एक महफूज पनाहगाह थी। सॉरी, मैं गेस्ट रूम भी खुलवा सकता था, मगर मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। मुराद के लहजे में झुंझुलाहट थी, जैसे वो उनकी मदद करके पछता रहा हो। वो बात करते हुए सुबारिया की तरफ नहीं देखना चाहता था। उसे ये लड़की बहुत बुरी लग रही थी। वो Saim की खातिर अपने घर वालों को छोड़ आई थी। ये बात उसे मूवीज़ में जितनी भी अट्रैक्ट करती हूँ, इस वक्त उसे ये सब बहुत बुरा लग रहा था। बस वो दोस्ती के नाम पर ब्लैकमेल हो गया था। उसे रह रह कर रिदा का ख्याल आ रहा था। नहीं यार, तुमने हमारे लिए बहुत किया है, हम सुबह होने से पहले ही निकल जाएंगे। Saim ने ममनून अंदाज से मुराद के कंधे पर हाथ रखा। मुराद ने उसका हाथ हटा दिया। वो चाहता था ये चंद घंटे मिनटों में गुजर जाएं। तुम लोग रेस्ट करो, मैं कुछ खाने को लाता हूँ। खाने की ज़रूरत नहीं है मुराद भाई, सुबारिया ने जल्दी से कहा। भाई का लफ्ज़ भाले की तरह मुराद को लगा था, तभी वो तेज़ी से बाहर निकल गया। Saim ने मोबाइल से नज़र उठाकर उसे देखा। क्या सोच रही हो? घर में क्या हो रहा होगा? रात के दो बजे सब सुकून से सो रहे होंगे। Saim ने मोबाइल पावर ऑफ कर दिया। तुम्हें अपने घर वालों की ज़रा परवाह नहीं? वो चिढ़ गई। क्योंकि मैं इस वक्त तुम्हारे साथ हूँ, सिर्फ तुम्हारे लिए सोच रहा हूँ, और तुम आधी यहाँ हो और आधी वहाँ। Saim के एक जुमले ने लड़के और लड़की की फितरत को खुलकर बयान कर दिया था। तभी तो लड़कियाँ ऐसी सूरत हाल में साबित कदम नहीं रहती, हमेशा दो हिस्सों में बटी रहती हैं। मैंने तो कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि घर से भागकर शादी करूँगी, सुबारिया ने दुखी लहजे में कहा। और मैं तो बचपन से प्लानिंग करता आ रहा हूँ। सुबारिया की ब्राउन आंखों में तीखा सा तासुर उभरा। तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो? मेरी मजाल, वैसे सिचुएशन कुछ फिल्मी फिल्मी सी है। Saim ने ट्रे पास खींचकर ढक्कन उठाया। दुआ करो ज़्यादा फिल्मी ना हो जाए, अभी मुराद के घर वाले शादी से वापस आ जाए या स्टेशन पर दानियाल भाई आ जाए। सुबारिया को Saim का इत्मीनान गुस्सा दिलाने लगा था। Saim ने बदमज़ा होकर उसे देखा। अल्लाह ने सूरत क्या अच्छी दे दी, तुमने तो कसम खी खा ली है, बात अच्छी नहीं करनी।
Saim, सब ठीक हो जाएगा ना? अंदर की कैफियत से घबरा कर उसने Saim का हाथ थाम लिया। मुझे सौ फीसद यकीन है, हम कोई धक्के खाने तो नहीं जा रहे। नाना को मना कर निकाह करेंगे और फ़ौरन वापस आ जाएंगे। बल्कि आने से पहले नाना से कहेंगे वो घर में बात कर लें और मुझे पूरा यकीन है वो सब ठीक कर लेंगे। उसका हाथ थपथपा कर वो तसल्ली देने लगा। ज़ुबारिया हल्का सा मुस्कुराई। Thank God, अब ये मैकरोनी खा लें जो हम ऑलरेडी ठंडी कर चुके हैं। उसे चमचा भरकर ज़ुबारिया की तरफ किया तो उससे मुंह खोल कर नवाला लिया। अभी ज़्यादा ठंडी नहीं हुई। ठीक तो कर रहे हैं, जब कोई इनकी नहीं सुनेगा तो यही करेंगे। ये इनकी ज़िंदगी है, वो जिस तरह चाहें गुजारे, किसी को उनके रास्ते में नहीं आना चाहिए। खिड़की में खड़े मुराद ने सर्वेंट क्वार्टर पर आखिरी नज़र डाली। वो स्लाइड बराबर करके मुड़ा। वो कब से खुद को तसल्लियाँ दे रहा था ताकि ये चंद घंटे सुकून से गुजार ले। सामने दीवार पर तस्वीरें लगी थीं, उनकी फैमिली पिक्चर्स, जिसमें मामा पापा थे, मुराद खुद था और रिदा। उसे कंधे से लटकती रिदा, मुंह चढ़ाती, हंसी मुस्कुराती। ऐसी ही तस्वीरें ज़ुबारिया के घर की दीवारों पर भी लगी होंगी। वो बेचैन होकर बेड के किनारे आ बैठा। तभी उसका मोबाइल गुनगुनाने लगा। फ़ायका की कॉल थी। नहीं, वो ये कॉल रिसीव नहीं करेगा। यूं भी रात के इस पहर वो सो रहा है। भूत को धोखा देने के लिए वो बेड पर दराज हो गया, मगर बेल वक्फे वक्फे से होती चली गई। उसे झुंझला कर कॉल ली। आंटी, इस वक्त खैरियत? Saim कहाँ है? फ़ाइका ने छूटते ही पूछा। वो एक लम्हे को गड़बड़ा गया। घर पर नहीं है? घर पर होता तो मैं रात के इस वक्त उसे ढूंढने के लिए तुम्हें कॉल कर रही होती। वो और ज़ुबारिया, उन्होंने घर छोड़ दिया है। तुम उसके दोस्त हो, कोई इशारा कोई बात उसने कुछ तो किया होगा। मुराद ने बेचैनी से पेशानी सहलाई। उफ, मुश्किल ही मुश्किल थी। वो किस तरह इल्तजा कर रही थी। Saim ने हमें बहुत बुरी सिचुएशन में फंसा दिया है और ज़ुबारिया वो जानती ही नहीं उससे घर पर क्या क़यामत टूटी है। क, क्या हुआ? मुराद की आवाज़ फंस गई। उसके अब्बू हॉस्पिटलाइज हैं, ना जाने हार्ट अटैक हुआ है या। उन्होंने जुमला अधूरा छोड़ दिया। मुराद ने बेबसी से तुलू होती सुबह को देखा। उसकी सोचों की किताब में फंसी रात कब बीती, कब अजान हुई, उसे कुछ खबर नहीं हुई थी। वो समझ रहा था फ़ाइका ने उसे रात में कॉल की, मगर भाई धुंध से पाक रोशन सुबह तारीकी की khoj से जन्म ले रही थी। बहुत ही भयानक ख्वाब था। ज़ुबारिया हड़बड़ा कर जागी। कुर्सी पर झूलता Saim भी घबरा कर उठा। क्या हुआ? ज़ुबारिया हवास बाख्ता सी इधर उधर देख रही थी। कोई रो रहा था। कोई भी नहीं है ज़ेबी, मेरी तरफ देखो, यहाँ सिर्फ हम हैं। Saim, Saim घर कॉल करो। ज़ुबारिया की नज़र तकिए के नीचे रखे Saim के मोबाइल पर पड़ी तो झपट कर उसकी तरफ बढ़ाया। Saim ने मोबाइल हाथ से लेकर जेब में डाल लिया। मैं तुमसे कह रही हूँ घर कॉल करो। Saim ने पास बैठकर नरमी से उसका हाथ पकड़ा। हम इस वक्त घर कॉल नहीं कर सकते। ज़ुबारिया बेबसी से उसे देखे गई। I hope वहाँ सब ठीक होगा। फिर भी अगर तुम्हारे दिल में कोई डाउट है तो हम वापस जा सकते हैं।
जुबारिया कुछ लम्हे उसे देखी गई, फिर नफ़ी में गर्दन हिला दी। नहीं, मेरे अंदर कोई डाउट नहीं है। तुम्हें अब जाना चाहिए। मुराद की आवाज़ पर दोनों चौंके। Saim खड़ा हुआ। मुराद की आंखें सुर्ख और चेहरे पर इज़्तिराब था। तुम ठीक कह रहे हो, वक्त ज़्यादा हो गया है। सॉरी, नाश्ता नहीं करवा सकूँगा, रास्ते में कुछ ले लेंगे। क्या बात कर रहे हो यार, तुम ऑलरेडी हमारे लिए बहुत कुछ कर चुके हो। Thanks यार, तुमने दोस्ती का हक अदा कर दिया। Saim जज्बाती होकर उसके गले आ लगा। जुबारिया ने अपनी जैकेट पहनी, स्कार्फ लपेटा। मुराद खामोशी से जुबारिया को देख रहा था। क्या मैं बताऊं कि इसके फादर हॉस्पिटलाइज हैं? शायद ये रुक जाए। क्या हुआ? Saim ने उसकी बेतवज्जही पूरी तरह महसूस की। कुछ नहीं, तुम लोग फ्रेश हो जाओ, मैं तुम लोगों को ड्रॉप कर देता हूँ। गहरी सांस लेकर खुद को कंपोज करते हुए वो हल्का सा मुस्कुराया। हो सकता है बाप की बीमारी का सुनकर वो रुक जाए, मगर वो अपने घर में कोई तमाशा नहीं करना चाहता था। तभी उसने उन्हें स्टेशन ड्रॉप करने के बाद फ़ाइका को कॉल की थी। अस्पताल के सर्द कॉरिडोर में काली शॉल ओढ़े रोशाने इतनी हौस बाख्ता थी कि उसकी समझ में नहीं आ रहा था। वो बीमार बाप के लिए दुआ मांगे, जुबारिया की तलाश में निकले शोहर की फ़िक्र करे जिसकी आंखों में खून उतरा था, या फ़ोन करके माँ की हैरियत पूछ ले जिसे वो अजीब सी हालत में छोड़ आई थी। साजिदा समीना के पास रुक गई थी। दानियाल सरमद को अस्पताल छोड़कर फ़ाइका की कॉल पर जा चुका था और ताया अब्बा उसे झुर्झुरी लेकर ताया अब्बू को देखा तो दूसराहट का एहसास हुआ। सारी धूड़ धूप ज़ुबैर साहब कर रहे थे, वो अकेली नहीं थी। ताया अब्बू, अब्बू ठीक हो जाएंगे ना? हाँ इंशाअल्लाह। वो थक कर कुर्सी पर बैठ गए। दानियाल की कॉल आई। नहीं, मैंने की तो उन्होंने झिड़क दिया। रोशाने ने आंसू पिए और पास बैठ गई। अब मत करना, कुछ पता चला तो बता देगा। उन्होंने आंखें मूंद ली। रोशाने का दिल चाहा उनके कंधे पर सर रख कर सारे आंसू बहा दे और वो नरमी से उसका सर थपकते रहे, मगर वो डर गई। अगर ताया अब्बू भी रो पड़े तो? एक बार फ़ोन करके अपनी माँ का पूछ लूँ। उन्होंने बंद आंखों से कहा तो वो हाथ में पकड़े मोबाइल को देखने लगी। क्या पूछती, जानती तो थी कि माँ की क्या हालत है। साजिदा समीना को संभालते संभालते हार गई। समीना के अंदर का हो उमड़ उमड़ कर बाहर आ रहा था। खुद ही सवाल करती और जवाब का सोच कर ही डर जाती। अभी लोग सरमद की आदत को आएंगे, रोशाने का पूछेंगे तो कह दूंगी बाप के पास अस्पताल में है, लेकिन अगर उन्होंने जुबारिया का पूछ लिया तो क्या जवाब दूंगी? उन्होंने डर कर साजिदा का पल्लू पकड़ लिया। उनकी लंबी ज़ुबानें कैसे काटूंगी? ये काम तो इज्जतदार लोग करते हैं और हमारी इज्जत तो अपने साथ ले गई, बेइज्जती का इश्तिहार लगा गई है। हम बताएं आपा किस किस को जवाब देंगे? वो आ जाएगी। साजिदा ने बेबसी से उसके बैन सुनकर तसल्ली दी। नहीं आएगी और अल्लाह करे कभी ना आए। क्या कह रही हूँ आपा, सबसे कह दें बाप अस्पताल गया था मगर मैयत जुबैरिया की आई है।
वो बहन भूल कर सफाकी से गोया हुई। साशा दहल गई। अल्लाह ना करे, कैसी बातें करती हो? ना उनसे गोश्त जुदा होता है, ना कोख से जनी औलाद को जीते जी मारा जा सकता है। नादानी कर गई है। दानियाल ढूँढने गया है, वापस ले आएगा। दानियाल से कहें वापस आ जाए। समीना ने सख्ती से गाल रगड़ कर आँसू साफ किए और खड़ी हो गई। मुझे अब जुबारिया नहीं चाहिए। मैं नहीं जानती जुबारिया कौन है। मेरी सिर्फ एक ही बेटी है, रोशाने। समीना ने अपना कलेजा नोच कर उस पर एड़ी रख दी थी। साजिदा ने दिल पर हाथ रख लिया। आज वो लड़की अपनी माँ की दुआओं से भी निकल गई थी। ट्रेन खड़ी थी और स्टेशन की महसूस गहमा गहमी अपने अरूज पर थी। चाय नाश्ते की आवाज़ें, उतरते चढ़ते मुसाफिर, बच्चों का शोर शराबा, बक्से घसीटते, वज़न उठाते कुली, वो दोनों भी एक डब्बे में सवार हो गए थे। जुबारिया ने बैग बैग उतार कर कोनी तले दबा लिया। मैं कुछ खाने को ले आऊँ? Saim को याद आया, मुराद ने कहा था नाश्ता रास्ते से ले लेंगे। बाद में ना मुराद ने कहा ना Saim को ख्याल आया। नहीं मत जाओ। जुबारिया ने घबरा कर उसका बाजू पकड़ लिया। अगर ट्रेन चल गई। सामने बैठी ऊनी टोपी और लंडे की ऊनी चादर ओढ़े भारी भरकम औरत ने दिलचस्पी से सामने बैठे Saim और जुबारिया को देखा। अपनी वसा कथा और हाल हुलिये से दोनों हाथ से अमीर घराने से लग रहे थे। ऐसे कैसे चलेगी, मैं आ जाऊंगा। अगर तुम ठप्पा भूल गए। वो मज़ीद ख्वास फाख्ता हुई। यार मैं कोई बच्चा हूँ। Saim ने झुंझुला कर बाजू छुड़वाया और सामने बैठी खातून से मुखातिब हुआ। आंटी प्लीज़ थोड़ी देर इसका ख्याल रखिएगा, मैं अभी आता हूँ। हाँ हाँ तसल्ली से बैठो, ट्रेन चलने में भी वक्त है, भाई को चीज़ें ले आने दो। खातून ने अपनी समझ के मुताबिक कहा और भाई का लफ्ज़ सुनकर दोनों जी भर के बेमज़ा हुए। तभी डब्बे में भांत भांत की चीज़ें बेचने वाले दाखिल हो गए तो Saim ने वहीं से बिस्किट और आलू वाला नान खरीद लिया। जुबारिया ने इत्मीनान का सांस लिया। जिन रस्तों को कदम पहचानते थे वह पीछे रह गए थे और अजनबी रस्ते पर वो एक कदम भी Saim की मर्ज़ी के बगैर नहीं रख सकती थी। लगता है पहली बार ट्रेन में सफ़र कर रहे हो। खातून की दिलचस्पी बढ़ी और इंटरव्यू शुरू हो गया। जी, जुबारिया ने मुख्तसर जवाब दिया। कहाँ जा रहे हो? नाना के पास। चाय वाला की आवाज़ पर Saim चाय लेने लगा। ये जो तुम्हारा भाई है, यही साथ है या कोई और भी है? वो मेरा भाई नहीं है। जुबारिया ने दांत पीसे। Saim ढब से जुबारिया के बराबर बैठ गया। चाय से ज़्यादा जुबारिया को समझ आना था कि वो मज़ीद पोल मत खोले। खातून की आंखें उबल आईं। तो फिर कौन है? मेरा कज़न है। हाँ हाय, घर वालों ने जवान लड़की को कज़न के साथ इतने लंबे सफ़र पर भेज दिया। देखिए आंटी, हम दोनों एक ही घर में रहते हैं। हमारे नाना बीमार हैं, इसी हम उनके पास जा रहे हैं। आपके सवाल जवाब ख़त्म हो गए हों तो हम सुकून से बैठ जाएं। Saim ने कोशिश की कि लहजा नरम रहे, मगर लहजा अच्छा खासा बदलिहाज हो गया था। खातून बड़बड़ाने लगी।
Saim सुबारिया के कान पर झोंका, मगर सरगोशी करने से पहले नज़र भटक गई। ट्रेन जैसे पूरी रफ्तार से दौड़ी थी। सुबारिया ने गर्दन घुमाकर उसे देखा, फिर उसकी नज़रों के ताकुब में खिड़की से बाहर दोनों जैसे बर्फ़ के मुजस्मे हो गए थे। दानियाल और इब्राहिम को नहीं, गोया मौत के फरिश्तों को देख लिया था। अगर वो सीधे इसी डब्बे की तरफ आए तो, मगर दोनों का रुख ग़ालिबन बिजनेस क्लास की तरफ था। वो ट्रेन अभी टस से मस नहीं हुई थी। कितना वक्त लगता उन्हें वहाँ से यहाँ आने में। Saim के जहन ने तेज़ी से काम किया। हमें यहाँ से निकलना है। मगर इस तेज़ी से सुबारिया का जहन काम नहीं कर पाया था। Saim का हाथ थामे ट्रेन से उतरते और तेज़ी से हजूम में गुम होते उसे याद ही नहीं रहा था कि उसने अपना बैग पैक नहीं उठाया था, जिसमें उसके कपड़े और दीगर ज़रूरी सामान था। दोनों स्टेशन से कुछ दूर एक नीम पुख्ता मकान की ओट में रुके थे। ज़ेबी थक कर ज़मीन पर ही बैठ गई। Saim ने अपना बैग उसके करीब फेंका। समझ में नहीं आता उन्हें खबर कैसे हुई। हम ट्रेन के ज़रिए जाएंगे। मैंने सिवाय मुराद के और किसी से जिक्र नहीं किया था, लेकिन अगर उसे बताना होता तो हमारे लिए इतना कुछ क्यों करता। सुबारिया ने खामोशी से Saim का बैग खोला, पानी की छोटी बोतल निकाली, फिर एकदम चौंक कर इधर उधर देखा। Saim मेरा बैग। Saim ने चौंक कर इधर उधर देखा। कहाँ रखा? वो। ज़ेबी ने दिमाग पर जोर डाला। ट्रेन में रह गया। हद करती हो यार। Saim ने झुंझला कर दोनों हाथ झटके। शुक्र है मैंने अपना बैग तुम्हारे हवाले नहीं कर दिया था। अब क्या होगा? कुछ नहीं। उसकी उतरी सूरत देखकर Saim को तरस आ गया। पानी पियो। सुबारिया ने खामोशी से बोतल मुंह को लगाई। Saim ने अपना मोबाइल निकाल कर ऑन किया। मैसेजेस और कॉल्स की भरमार थी। आखिरी मैसेज फ़ाइका की तरफ से था, जिसे पढ़कर Saim के हाथों के तोते उड़ गए। मुझे भी पानी दो। हल्क में कांटे से उगाए। सुबारिया ने बोतल उसकी तरफ बढ़ाई। Saim ने दो घूंट लिए और ढक्कन लगा दिया। अब क्या होगा? अगली ट्रेन कब आएगी? Saim खामोशी से आकर उसके पहलू में बैठ गया। यहाँ क्यों बैठ गए हो? जाना नहीं है? कहाँ? Saim ने बेतवज्जही से ज़मीन पर लकीर खींची। नाना के पास। सुबारिया ने ताज्जुब से उसे देखा। वो हमारा सुनकर यहाँ आ रहे हैं। मामा ने मैसेज किया था। सुबारिया ने पूरा मुंह खोल लिया। क्या? Saim, अब हम क्या करेंगे? मकड़ी अपने आप जाल में फंस गई थी। Saim, अब हम क्या करेंगे? सुबारिया ने उसका कंधा दबोच कर अपना सवाल दोहराया। मैं नहीं जानता। उसे बेबसी से दूर कच्चे पक्के मकानों पर उतरती धूप को देखा, धूप जिसमें अभी हिद्दत ना थी। समीना सरमद साहब के बेजान हाथ पर पेशानी टिकाए फूट फूट कर रो रही थी। सरमद साहब की आंखों में आंसू आ गए। डॉक्टर ने मना किया था उन्हें किसी किस्म का ज़हनी दबाव नहीं देना, मगर वो उन्हें पुरसुकून रखें तो कैसे? ये सब मेरी वजह से हुआ है। मैं अच्छी माँ नहीं बन सकी, उसकी तरबियत नहीं कर सकी, अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं सिखा सकी। अम्मी बस करें, अब खुद को कोसने का क्या फ़ायदा? वही बेअक्ल निकली। इस सब में आपकी क्या गलती? रोशानी ने तसल्ली देना चाहिए। मेरी तो गलती है, ना अल्लाह का हुक्म याद रहा, ना मुआशरे के तकाज़े। जवान लड़के को खुल्लम खुल्ला अपने घर में आने जाने की इजाज़त दी।
लड़की को खुद उसके साथ भेज देती थी। हाय सरमद साहब, फालिज तो मुझे होना चाहिए था। समीना बिलख बिलख कर रो रही थी। गुनाहगार तो मैं थी। सरमद ने अज़ियत के साथ आंखें मूंद ली। रोशाने बामुश्किल समीना को कमरे से बाहर लाई, जहाँ ज़ुबैर साहब के पास दानियाल खड़ा था। समीना को बिठाकर वो उनके पास चली आई।
इज़्ज़त और गैरत के मामले थाने में नहीं हल होते।
रोशाने का दिल धक से रह गया।
तो क्या करूं? मेरे पास कोई और ऑप्शन है?
दानियाल बिगड़ा।
दानियाल, तहम्मुल से काम लो।
उन्होंने बेटे को ठंडा करने की कोशिश की, मगर दानियाल का सब जवाब दे चुका था और उसके देवर इब्राहिम ने भी देखे थे, तभी तो फ़ोन करके मुराद की मिन्नतें कर रहे थे।
वो उसे लेकर नाना के पास नहीं जा सकता। फ़ाइका ने उसे मैसेज कर दिया था, मगर मुराद बेटा वो तुमसे राब्ता ज़रूर करेगा। उससे कहो मुझसे बात करे, मैं उसका बाप हूँ, दुश्मन नहीं। दानियाल उस पर अगवा का इल्ज़ाम लगा रहा है। माँ बाप के दबाव में ज़ुबारिया ने भी यही कहा तो वो बुरी तरह फंसेगा। मगर ज़ुबारिया ऐसा क्यों कहेगी? वो तो उससे मोहब्बत करती है।
दानियाल हकलाया।
जहन्नुम में जाए मोहब्बत।
वो फट पड़े।
दानियाल और पुलिस से पहले मेरा Saim तक पहुंचना ज़रूरी है। तुम्हारी समझ में मेरी बात आ रही है या नहीं? जी जी अंकल, मैं Saim से राब्ते की कोशिश करता हूँ। I hope वो मुझसे कांटेक्ट ज़रूर करेगा।
मगर Saim ने मुराद से राब्ता नहीं किया था। उसे शक था दानियाल को उनके बारे में मुराद नहीं बताया था। सादा सा कमरा इस्लामी, तारीखी और कानूनी किताबों से भरा हुआ था। कमरे में फ़र्शी नशिस्त का एहतमाम था। कमरे की वाहिद खुली खिड़की से धूप अंदर आ रही थी, मगर सर्द हवा धूप की शिद्दत को कमला रही थी। मौलाना अब्दुल रहमान एक मोटी किताब के वर्क गिरदानी में मसरूफ़ थे। उनके ऐन सामने Saim और ज़ुबारिया घुटनों के बल फ़र्श पर बैठे नए तालिब इल्मों की तरह घबराए हुए थे। घबराहट में उंगलियां मरोड़ती ज़ुबारिया ने कन अखियों से अब्दुल रहमान साहब को देखा। Saim अपना मुद्दा बयान कर चुका था। उन्होंने सुना या नहीं, बस वो मुसलसल वर्क गिरदानी कर रहे थे। ज़ुबारिया ने बेचैनी से सर पर मौजूद स्कार्फ को ठीक किया।
सर।
Saim ने उन्हें मुतवज्जा किया।
खिड़की बंद कर दो बेटा, हवा सर्द है।
उन्होंने नरमी से कहा तो Saim ने उठकर खिड़की बंद कर दी। हवा का रास्ता रुक गया था, मगर खिड़की के शीशे धूप और रोशनी को नहीं रोक सकते थे।
मेरे बारे में किसने बताया? एक दोस्त ने, उसने आपसे कुरान पढ़ा था। कौन?
उन्होंने किताब से नज़र उठाकर दोनों को देखा।
नाम नहीं बता सकता, उससे वादा किया है।
Saim तज़ब्ज़ुब भरे अंदाज से बोला। मौलाना साहब मुस्कुराए और किताब में निशानी लगवाकर किताब बंद कर दी।
माशाअल्लाह, वादा निभाना आता है, अच्छी बात है।
फिर वो ज़ुबारिया की तरफ मुतवज्जा हुए।
बेटी, आपका क्या नाम है?
ज़ुबारिया।
पूरा नाम?
ज़ुबारिया सरमद।
माशाअल्लाह, प्यारा नाम है। सरमद साहब कहाँ हैं?
जी।
सुबारिया उनके अचानक सवाल पर गड़बड़ा गई।
निकाह करने आई हैं तो बाप भाई कोई तो साथ होगा।
सुबारिया ने घबरा कर Saim को देखा, उससे खंखार का गला साफ किया।
सर, हमारे पेरेंट्स राज़ी नहीं हैं, इसलिए हम यहाँ आए हैं। मैं आकिल और बालिग हूँ, अपने बारे में फ़ैसला करने का हक रखता हूँ। हमें पूरा हक है कि हम अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारें। बिल्कुल।
उन्होंने संजीदगी से सर हिलाया। Saim के अंदर तमानियत का एहसास जागा तो अपना मौक़िफ़ मज़ीद मजबूत किया।
इस बात की इजाज़त तो हमारा मज़हब भी देता है। बिल्कुल देता है। लड़के और लड़की की मर्ज़ी के बगैर निकाह गलत है। मगर
उन्होंने हल्का सा वक्फा दिया।
मगर वली की इजाज़त भी तो ज़रूरी है। वली?
सुबारिया ने ताज्जुब से दोहराया।
जी बेटी, आपका बाप, भाई या कोई भी महरम रिश्ता, कुंवारी लड़की के निकाह के लिए वली की इजाज़त ज़रूरी है। हाँ, बेवा या मुतलका को अपनी मर्ज़ी की इजाज़त है।
उन्होंने धीमे लहजे में समझाया।
वो लोग मान रहे होते तो प्रॉब्लम क्या थी?
Saim झुंझलाया।
तो उन्हें मनाओ, मगर इस तरह घर से भागकर वालिदैन की रजामंदी के बगैर निकाह करना हरगिज़ मुनासिब नहीं, जबकि माँ बाप की नाराज़ी अल्लाह की नाराज़ी है।
उन्होंने दोनों के चेहरों पर फैली नागवारी को बागौर झांका।
Saim, घर से भागने का हौसला है तो घर में रहकर अपनी बात मनवाने का हौसला भी होना चाहिए। अभी कम उम्र हो, जाकर अपनी तालीम पर तवज्जो दो। एक वक्त आएगा जब वो लोग तुम्हारी बात सुनेंगे।
दोनों ने एक दूसरे को देखा।
और बेटी, तुम बर्दाश्त कर लोगी? सारी ज़िंदगी तुम्हारे नाम के साथ घर से भागी हुई लड़की का लेबल लगे।
सुबारिया की नज़रें झुक गईं।
सर, आप समझते नहीं हैं।
Saim झुंझला गया।
इसके घर वाले ज़बरदस्ती इसकी मंगनी कहीं और करवा रहे हैं। बेटा, तकदीर हम नहीं लिखते, तकदीर अल्लाह लिखता है। ये
उसने ज़ेबी को देखा।
ये अगर तुम्हारे नसीब में लिखी है तो इसे कोई और नहीं ले जा सकता, और अगर तुम्हारी तकदीर में तुम दोनों का साथ नहीं तो घर से भागना भी बेफ़ायदा ही होगा। ठीक है सर, आपका शुक्रिया, हमने आपका बहुत वक्त ज़ाया किया।
Saim एक झटके से खड़ा हुआ। उसके नौ उम्र चेहरे पर नागवारी नुमायां थी। सुबारिया अपनी जगह से टस से मस ना हुई।
ज़ुबारिया चलो।
सुबारिया ने सर उठाकर अब्दुल रहमान साहब को देखा। उनकी शफ़क़त भरी मुस्कुराहट पर सरमद साहब की मुस्कुराहट का शाइबा होता था। वो ज़रा सा आगे को झुके और अपना हाथ ज़ेबी के सर पर रखा।
मेरे बच्चों, अल्लाह तुम दोनों को सीधा रास्ता दिखाए। मेरा रब तुम्हारा हामी और नासिर हो।
वो किसी भारी सिल की तरह वहीं खड़ गई थी। दो रया लंबे दरख्तों से गिरते पत्तों की आहटें, कायनात पर छाई हज़ाओं की सरसराहटें, कोलतार की सुरमाई सड़क शाम के धुंधलके में डूबी कुछ और स्याह लग रही थी।
इतनी देर में तो निकाह का खुतबा तीन बार पढ़ा देते, जितनी देर उन्होंने हमें लेक्चर दिया है।
Saim ने झुंझला कर खुश्क पत्तों को अपने कदमों तले रौंदा। निकाह हो जाता तो दोनों अपने अपने घर की हिद्दत भरी फ़िज़ा में बैठे घर वालों की गर्मा गर्म सुन रहे होते। जुबारिया की मुसलसल खामोशी पर Saim ने गर्दन मोड़कर देखा। वो गुमसुम खामोश उसी उदास शाम का हिस्सा लग रही थी। Saim ने महसूस किया वो एक पाँव दबा कर रख रही थी और ऐसा करते हुए हल्की सी तकलीफ़ के आसार उसके चेहरे पर आ जाते।
क्या हुआ?
वो फिक्रमंदी से रुक गया। कुछ नहीं। सेबी की थकी थकी निगाहों ने बैठने के लिए जगह तलाशी, फिर वहीं फुटपाथ के किनारे बैठकर अपना जूता उतारने लगी। Saim ने देखा उसके पाँव का अंगूठा सूज रहा था।
ये क्या हुआ है?
Saim ने बेख्तियार उसके पाँव पर हाथ रखा। रहने दो।
यार देखने तो दो।
शायद कहीं भागते हुए ठोकर लग गई।
ये तो बहुत स्वेलिंग हो रही है, तुमने पहले क्यों नहीं बताया? हम कोई मेडिसिन ले लेते।
Saim ने नरमी से अंगूठे को सहलाया। जुबारिया के मुंह से सिसकारी निकली। मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती थी। ऐसा कहते हुए उसकी आंखें लबालब पानियों से भर आईं। Saim दुखी सा हो गया। सेबी का उतरा चेहरा, मध्यम रंगत, आंखों में भनवर। Saim अपने नाना को कॉल करो, वो जहाँ है हम वहाँ चले जाते हैं। इस सड़कों पर कब तक भटकेंगे?
तुम थक गई हो।
Saim ने आहिस्ता से उसके आंसू साफ किए। मुझे डर भी लगने लगा है, रात हो जाएगी, हम कहाँ जाएंगे? सेबी ने सर उठाकर दरख्तों को देखा और खौफजदा होकर शाम की आखिरी हिचकी को सुना। Saim तेज़ी से खड़ा हो गया।
तुम ठीक कहती हो, हमें रात होने से पहले पहले कुछ करना होगा, मगर पहले तुम्हारे अंगूठे के लिए मेडिसिन लेना होगी।
इसको भूल जाओ, वो करो जिसके लिए हमने इतना बड़ा रिस्क लिया है। जुबारिया फट पड़ी थी।
जस्ट रिलैक्स, आओ मेरे साथ।
Saim ने ज़ब्त से काम लिया। जुबारिया की हालत बताती थी कि वो किसी भी लम्हे हिस्टेरिया होकर चिल्लाने लगेगी। पता नहीं क्यों Saim को लगता था निकाह करना इतना आसान है, कोई भी मौलवी साहब दो बोल पढ़ाएंगे, तीन बार कबूल है और वो आराम से घर जाकर माँ के हाथ की बनी स्पैगेटी खा रहा होगा। मगर उस छोटी सी मस्जिद के छोटे कद वाले मौलवी साहब मुद्दा सुनकर यूं चिल्लाए कि उनकी सफ़ेद लंबी दाढ़ी कांप कांप गई।
तुमने क्या मस्जिद को अपनी आवारागर्दियों का मरकज़ समझ रखा है? ये मस्जिद अल्लाह का घर है, घर से भागने वालों की पनाहगाह नहीं। लेकिन शरीयत हमें इस बात की इजाज़त देती है। शरीयत पढ़ी होती तो यूं लड़की भगा कर लाते।
उन्होंने सीधा सीधा अपने जूते की तरफ हाथ बढ़ाया और साथ साथ पुकारने लगे,
सिराज, मोहम्मद अली, इन्हें उठाकर अंदर बंद करो, मैं उन्हें शरीयत का सबक पढ़ाऊँ।
Saim ने जुबारिया का हाथ पकड़ा और वहाँ से दौड़ लगा दी।
तुम यहाँ साइड पर खड़ी हो जाओ, मैं मेडिसिन लेकर आता हूँ।
Saim ने निस्बतन कम रश वाले मेडिकल स्टोर का इंतखाब किया। वो दोनों अपने इलाके से बहुत दूर और तो कदरे महफूज समझ रहे थे। Saim स्टोर के अंदर चला गया था। जुबारिया ने अपना दुखता हुआ पाँव जूते से निकाल कर जूते के ऊपर रखा। उसके अंगूठे से खून बहने लगा था। अम्मी! तकलीफ़ के एहसास के साथ उसे माँ याद आई। अब तक तो उसने घर सर पर उठा लेना था और घर वालों ने उसे हथेली का छाला बना लेना था। अब क्या कर रहे होंगे?
अभी तसव्वुर जमा भी नहीं था कि नसरीन की आवाज़ उसे दिला दिया। हाय हाय सुवारिया बीबी। ये नसरीन थी, उनकी कॉलोनी में घर घर काम करने वाली नसरीन। ये भी किस्मत की सितम ज़र्फ़ी ही थी कि सुवारिया को इसी वक्त यहाँ खड़े होना था जब नसरीन अपनी बहन के घर से वापस अपने घर जाने के लिए निकली थी और शामत अमाल बहन का घर यही पिछली गली में था। हैं ज़ेबी बीबी, तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? मैंने तो सुना अपने आशिक के साथ घर से भाग गई थी, वो कहाँ है? नसरीन ने इधर उधर गर्दन घुमाई। सुबारिया स्कार्फ खींचती आधा मुंह छुपाती पीछे को खिसकी। निकाह किया या वैसे ही साथ रखा हुआ है? तोबा तोबा, मेरे मुंह में हाँ, मगर तुम जैसी लड़कियों का अंजाम तो यही होता है। उस सांवली रंगत ठिगने कद वाली मैली औरत को उसने कभी सलाम करना भी गवारा नहीं किया था। आज वो सड़क के किनारे खड़ी सुबारिया सरमद को दो कौड़ी का कर रही थी। इस सर्दी में सुबारिया के पसीने छूटने लगे, हलक में कांटे उग रहे थे। ऐसी बातें मत करो, सारा ज़माना थू थू कर रहा है, ऐसी बदनामी। बाप बेचारा अस्पताल पहुंच गया, घर वाले मुंह छुपा कर बैठे हैं। अब्बू को क्या हुआ? सुबारिया ने तड़प कर पूछा। तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, अस्पताल पहुंचे या कब्र में? तुम जैसी औलाद के पैदा होने से तो बेहतर है बंदा बेऔलाद ही रहे। Saim ने बाहर आकर गुजरती टैक्सी को हाथ दिया। टैक्सी रुक गई। उसे गर्दन मोड़कर देखा। ज़ेबी के पास किसी औरत को बात करते देखकर वो तेज़ी से पास आया। ज़ेबी का हाथ पकड़कर तेज़ी से टैक्सी में सवार हो गया। नसरीन कानों को हाथ लगाती रही। आए हाय, तो ये इस लड़की के साथ भागी है। और फिर जंगल की आग की तरह खबर फैली। सुबारिया और Saim का किस्सा, अस्पताल में पड़ा बाप, बहाने बना बना कर खुद ही रोने वाली माँ। लोगों की ज़ुबानें नहीं, फन फैलाए सांप थे। उस घर का कोई भी फ़र्द नज़र आता उसे डस लेती। एक बार सुबारिया इस मंजर को अपने सामने देख लेती कि उसके घर वाले किस अजियत में हैं तो शायद खुद अजियत सह लेती। मोहब्बत से जुदाई की अजियत इससे कहीं कम होती होगी। समीना ने दानियाल के सामने हाथ जोड़ दिए थे। अब उसे दफ़ा करो दानियाल, वो अब इस काबिल कहाँ रही होगी।
एक बार तो लाऊंगा, एक बार तो हिसाब बेबाक करूँगा।
उसका एक ही जवाब था और जिनसे हिसाब बेबाक करना था वो एक पसमानदा इलाके के गंदे टूटे फूटे घर में खड़े बेवकूफ़ों की तरह दरो दीवार को देख रहे थे। ये भी उन्हीं की दुनिया का हिस्सा है। जिस टैक्सी में बैठकर ज़ेबी धुआंधार रोती रही थी, उसने उन्हें एक रात के लिए ठिकाना फराहम करने का वादा किया था। वो टैक्सी ड्राइवर करीम की मैयत में उस नीची छत वाले कमरे में दाखिल हुए जहां दो चारपाइयाँ थीं। एक तरफ दो जस्सी ट्रंक ऊपर नीचे रखे थे जिन पर बिस्तरों का ढेर था। कमरे में बंधी रस्सी पर ज़नाना कपड़े धुले गंदे इकट्ठे लटक रहे थे। कमरे में अजीब सीलन ज़दा बू थी। एक लम्हे को लगा उनका दिल उलट जाएगा।
ये ये कमरा है? हाँ जी, यही कमरा है।
करीम ने बाँझें फैलाई कि वो उन्हें लाने से कबल ही किराया वसूल कर चुका था।
बस बाबू ऐश करो, कोई तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करेगा।
वो बार बार सुबारिया को देखकर बिलावजह मायने के इस अंदाज से मुस्कुरा रहा था।
उल्लू का पट्ठा, बास्टर्ड।
Saim ने दिल ही दिल में हज़ारों गालियाँ दी। Saim, मैं यहाँ नहीं रुक सकती। यहाँ रात गुजारने का तसव्वुर ही वहशत अंगेज़ था।
मजबूरी है, रात सड़क पर तो नहीं गुजार सकते।
Saim दबी ज़ुबान में बोला, हम किसी अच्छी जगह भी जा सकते हैं, क्या तुम्हारे पास इतने पैसे नहीं हैं? Saim करीम की तरफ मुड़ा।
ठीक है करीम भाई, आप जाएं।
करीम मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। क्या मुसीबत है। ज़ुबारिया चारपाई पर बैठकर रोने लगी। जब से घर से निकले हैं मुसीबतें ही गले पड़ गई हैं, कुछ भी तो ठीक नहीं हो रहा।
ज़ेबी यार, मैं भी तो तुम्हारे साथ हूँ ना।
मैंने ज़िंदगी में कभी इतनी घटिया जगह नहीं देखी। Saim खामोशी से उसके पास बैठ गया। अपना सेल दो।
क्या हुआ?
नसरीन ने बताया नहीं, अबू हॉस्पिटलाइज है, मुझे रोशाने से बात करनी है। लहजा बाहर खाने वाला था। Saim ने खामोशी से सेल उसके हवाले कर दिया। ज़ेबी ने बेताबी से ऑन किया। रोशाने की आवाज़ सुनकर उसका दिल चाहा उड़कर घर वापस चली जाए। रोशाने, अब्बू कैसे हैं? रोशाने ने बहुत बेध्यानी में कॉल ली थी। ज़ुबारिया की आवाज़ पर उसे करंट सा लगा। उससे एक नज़र बाप पर डाली और बाहर निकल आई। ये भी गनीमत था, इस वक्त रोशाने के सिवा वहाँ कोई ना था। रोशाने प्लीज़ मुझे बताओ कौन बात कर रहा है। दूसरी तरफ रोशाने नहीं कोई अजनबी था जो ज़ुबारिया को जानता तक नहीं था। रोशाने प्लीज़ मुझे अब्बू। Saim उठकर दरवाजे तक जा खड़ा हुआ। बाहर के कच्चे पक्के सहन में सर्द सा बल्ब रोशन था। क्या हमसे गलती हो गई? अभी ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि पछतावे का एहसास जागने लगा था। ज़िंदगी तीन घंटे की मूवी नहीं, एक पैम्पर्ड लाइफ गुजारने वाले को एहसास हुआ था। तुम्हें इससे क्या, तुम तो सारे घर को मार कर निकली हो, अब पीछे मुड़कर क्यों देख रही हो? अब जाओ अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजारो, खुश रहो ना रहो, मगर हमसे राब्ता करने की ज़रूरत नहीं। तुम्हारी खुदगर्जी का जहर हमने चख लिया है, अब जिए या मरे तुम्हें इससे कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। रोशाने, रोशाने मेरी बात तो सुनो। वो फूट फूट कर रोने लगी। Saim ने पास आकर मोबाइल हाथ से ले लिया। कॉल कट चुकी थी। उसने यूं ही खड़े खड़े ज़ेबी को अपने साथ लगाना चाहा। ज़ेबी ने गुस्से से उसे खुद से दूर कर दिया। मैं बहुत बुरी हूँ, मेरी वजह से मेरे अब्बू हॉस्पिटल पहुँच गए। घर वाले मेरा नाम सुनना नहीं चाहते। अगर मेरे अब्बू को कुछ हो गया तो मैं खुद को कैसे माफ़ करूँगी?
उन्हें कुछ नहीं होगा ज़ेबी, तुम रोना तो बंद करो।
Saim को उसका रोना तकलीफ दे रहा था। Saim, ज़ेबी ने बेकरारी से उसका हाथ पकड़ लिया। हमने गलत किया है।
ऐसा नहीं है।
उसने ज़ेबी से ज़्यादा खुद को झुटलाया था। ऐसा ही है, तभी तो हमारे साथ भी गलत हो रहा है। Saim चलो घर चलते हैं।
इस तरह कैसे जाएंगे, निकाह भी तो नहीं हुआ।
निकाह नहीं होगा और हम इसी तरह यहाँ वहाँ रुलते रहेंगे, पैसे ख़त्म हो जाएंगे, फिर क्या करेंगे?
वो गुस्से में आ गई।
हम कोर्ट मैरिज करेंगे। हम सुबह होते ही सारी इन्फॉर्मेशन।
कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तुम्हारे पास, कोई प्लान नहीं है। नाना के घर जाएंगे, वो हंसते हंसते हमारा निकाह पढ़वाएंगे और हम वापस आ जाएंगे। वहाँ क्या प्लान था तुम्हारा? बिना सोचे समझे मुझे साथ लेकर घर से निकल गए। ये भी ना सोचा तुम तो लड़के हो, फुटपाथ पर रह लोगे, किसी पार्क में सो जाओगे, मैं क्या करूँगी? वो बिफर कर लड़ने लगी।
हाँ तो तुमने सोचा था ये सब?
मैंने तो तुम पर एतबार किया था। ज़ेबी ने लड़ना छोड़कर फिर से रोना शुरू कर दिया।
अच्छा बस करो, ख्वामख़्वाह लड़े जा रही हूँ। I promise सुबह होते ही कुछ ना कुछ कर लूँगा। नहीं तो।
नहीं तो? ज़ेबी ने अपने आंसू भरा चेहरा उठाकर देखा।
घर जाकर सबके पैरों में गिर जाएंगे। तुम बस मुझे अपना आईडी कार्ड दो।
आईडी कार्ड?
हाँ, उसके बगैर कोर्ट मैरिज कैसे होगी?
ज़ेबी टुकर टुकर उसकी शक्ल देखेगी।
अब क्या है?
वो तो वो तो अभी बना ही नहीं।
क्या मतलब?
Saim शॉक्ड था।
तुमने मुझे बताया क्यों नहीं?
तुमने कौन सा पूछा था और मुझे क्या पता था कि निकाह के लिए आईडी कार्ड इतना ज़रूरी होता है।
तुम क्या अनपढ़ हो? तुम्हें अंदाज़ा होना चाहिए था।
इस नई सिचुएशन ने उसे चकरा कर रख दिया था। अच्छा हम उन्हें कह देंगे आईडी कार्ड बाद में ले लें।
क्यों स्टूपिड बातें करती हो?
वो चिढ़ गया। अब क्या करें?
मुझे नहीं पता।
वो जाकर दूसरी चारपाई पर बैठ गया। एक इस तरह भरी खामोशी कमरे में फसकड़ा मार कर बैठ गई। दिमाग के घोड़े दौड़ाते दौड़ाते उसे भूख महसूस होने लगी थी। उसने ज़ेबी को देखा, वो यूं ही बैठी हाथों की उंगलियां मरोड़े जा रही थी जैसे मोम की बनी हो।
बस करो, टूट जाएंगी।
ज़ेबी ने नाराज़गी से उसे देखा और शुगल जारी रखा।
मैं कुछ खाने को लाता हूँ।
वो खड़ा हुआ। ज़ेबी उससे ज़्यादा तेज़ी से खड़ी हुई। मैं यहाँ अकेली नहीं बैठूंगी।
यार समझा करो, मैं हर जगह तुम्हें साथ नहीं लेकर जा सकता। ये इलाका भी ऐसा नहीं है।
Saim ने नरमी से समझाना चाहा। नहीं मैं तुम्हारे साथ जाऊंगी वरना तुम भी नहीं जाओगे। ज़ेबी हठधर्मी से बोली तो Saim को मानना पड़ी।
अच्छा ठीक है, रेडी हो जाओ।
हाँ अभी शावर लेकर चेंज करती हूँ। वो बाहर खाने को दौड़ी। Saim खसियाना सा हो गया।
यार रवानी में बोल गया, तुम तो हर बात दिल पर ले ही ले लेती हो।
दोनों घर से भागे हैं। दुबली पतली सकीना ने पलंग के किनारे टिकते गोया इंकशाफ किया। तकिए के सहारे नीम दराज करीम अपनी जेब पर हाथ फेर रहा था। लापरवाही से जवाब दिया।
वो तो नज़र आ रहा है।
अभी निकाह नहीं हुआ।
तो कर लेंगे कोर्ट मैरिज।
खेत है सोआ। सकीना ने हनूत से हाथ झटका। लड़की अभी अठारह की नहीं हुई।
तुमसे किसने कहा?
करीम चौंका। सकीना को सब पता है। सकीना ने फ़ख्र से कहा।
चल रहन दे, बड़ी आई अल्लाह वाली, दरवाजे से कान लगाकर खड़ी होगी।
मैं कह रही हूँ पुलिस केस बन जाएगा।
करीम एक झटके से उठ बैठा, जेब में उंगलियां डालकर पाँच हज़ार का नोट सकीना की आंखों के सामने लहराया।
एक रात का पाँच हज़ार देता है कोई एक रात के लिए?
नोट देखकर एक लम्हे को सकीना की आंखें चमक उठी। कई ना आसूदा ख्वाहिशें अंगड़ाई लेकर जागी, मगर दूसरे ही लम्हे वो तड़ाक कर बोली, ये मेरा घर है करीमे, कोई अयाशी का अड्डा नहीं जिसे रात के हिसाब से किराए पर चढ़ा रहा है। सकीना का जुमला अधूरा था कि करीमे की टांग कमर पर पड़ी, वो गिरते गिरते बची। अल्लाह करे तेरी टांग टूट जाए, कोड़ी होकर बिस्तर पर पड़े। वो चिल्लाने लगी। जब पुलिस आकर दरवाज़ा तोड़ेगी, तेरी बेटियों को खींच कर सड़क पर खड़ा करेगी तो पता चलेगा।
तेरी जुबान पर फालिज करे, जो मर्जी कहती रहे, ये पैसे मैं वापस नहीं करने वाला।
करीमे, इज्जत सबकी सांझी होती है, बगैर निकाह के पकड़े गए तो और भी बुरा होगा। सकीना ने ज़रा नरमी से समझाने की कोशिश की।
अच्छा।
करीम ने ज़रा देर को गौर किया।
तो फिर एक काम करते हैं, दोनों का निकाह करवा देते हैं।
क्या बात करते हो? सकीना हक्का बक्का रह गई।
और लगे हाथों हम भी दोबारा से कबूल है कबूल है पढ़ लेंगे, पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी। कैसा?
करीमे का गुस्सा झाग की तरह बैठ गया। थोड़े पैसे मज़ीद मिलने की आस ने तबीयत बहाल कर दी थी। पर अमर, सकीना ने उसे पीछे धकेला। हिंदुओं वाली बातें उन्हीं के ड्रामों में देखी हैं ये बार बार होती शादियाँ। करीमे हंसते हंसते बाहर निकल गया। Saim और ज़ुबैरिया सहन में थे।
कहाँ जा रहे हो?
कहीं परिंदे उड़ने तो नहीं लगे।
भूख लगी थी तो खाना खाने जा रहे हैं।
Saim ने जवाब दिया।
इस तरह बाहर निकलना ठीक नहीं, मोहल्ले वाले सवाल जवाब करेंगे और किसी ने तुम्हारी वाले वारसों को अतला दे दी तो मैं भी फंसूंगा। अब अंदर जाओ।
उसने सेबी को इशारा किया।
मुझे इससे ज़रूरी बात करनी है, सकीना खाना दे देगी।
कुछ नहीं है, सब बच्चों ने खा पी लिया। सकीना ने अंदर से चिट्ठा जवाब दिया।
कोई बात नहीं, हम ले आते हैं।
करीम के कहने पर Saim ने ज़ुबैरिया को देखा।
तुम तसल्ली से अंदर बैठो, मैं अभी आ जाऊंगा।
ज़ुबैरिया जाना नहीं चाहती थी, मगर उसे करीम से डर लगने लगा था। वो वहीं खड़ी दोनों को बाहर जाता देखती रही, फिर खामोशी से अंदर आकर बैठ गई। बर्गर वाला बर्क रफ्तारी से बर्गर बना रहा था। फिज़ा में अंडे, टिक्की और डबल रोटी की महक फैली थी। करीम की बात सुनकर Saim गड़बड़ा सा गया।
कैसी बात कर रहे हैं करीम भाई? भाई भी कहते हो और बातें भी छुपाते हो। जानते हो लड़की भगाना कितना बड़ा जुर्म है।
करीम ने Saim के कंधे पर हाथ रखकर आंखों में झांका।
हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। चार दिन ऐश वाली मोहब्बत या।
Saim ने गुस्से से उसका हाथ झटका।
गुस्सा करने की ज़रूरत नहीं, पुलिस के हत्थे चढ़ गए तो पूरी तरह फंसोगे। आखिर उसके घर वाले हाथ पर हाथ रखकर तो नहीं बैठे। हम निकाह करना चाहते थे मगर मैं मदद कर सकता हूँ, मगर कुछ पैसे लगेंगे। करीम भाई अगर ये हो जाए तो मैं घर पहुँच आपको मज़ीद पैसे भिजवा दूँगा।
अभी तो मेरे पास।
Saim ने जोश में वॉलेट खोला।
यही है।
और नोट देखकर करीम खड़े खड़े उड़ने लगा। उसे बेतकल्फ़ी से वॉलेट हाथ में लेकर सारे नोट निकाल लिए और खाली वॉलेट Saim को थमा दिया। वो कुछ हैरान परेशान खाली वॉलेट को देख रहा था।
क्या हो गया? मौलवी साहब और गवाहों को देने के बाद जो बचेंगे वापस कर दूंगा। वो जुबारिया के पास आईडी कार्ड नहीं है। फ़िक्र ना करो, वो खाना खाली छोड़ देंगे। असल चीज़ तो कबूल है कबूल है होती है, और तुम दोनों के दस्तखत। फ़िक्र ना करो, सब कर लूँगा। और छोटे दस बर्गर लगा दे।
उससे बात अधूरी छोड़कर हाँक लगाई।
बल्कि ऐसा करना, ये पैसे पकड़ और घर भिजवा देना।
उसे हज़ार का नोट दुकानदार को दिया, फिर बाकी अपनी जेब में डालकर Saim से बोला,
चल शहजादे, तेरी शादी की तैयारियां करते हैं।
बाथरूम इतना गंदा था कि जुबारिया का अंदर जाते ही दिल मितला गया। किसी बच्चे के गंदे कपड़े भी वहीं गोल मोल करके रखे थे। वो मुंह पर हाथ रखती बाहर भागी। सकीना ने उसे देखकर छाती पीट ली। हाय मैं मर गई, कमबख्त कब से इसके साथ धक्के खा रही है। वॉश बेसिन पर पानी के झपट्टे मुंह पे मारती जुबारिया खुद को संभाल कर मुड़ी। ये काम तो निकाह के बाद होते हैं, तुम लोगों ने तो हर हद ही तोड़ दी। क्या बोले जा रही हैं, इतना गंदा वॉशरूम है, आप सफाई नहीं करती। जुबारिया झुंझलाई तो सकीना ने झांक कर वॉशरूम को देखा। बात तो समझ गई, फिर भी बिगड़ कर बोली, अपनी अयाशियों के लिए कोई महल ढूंढ लेती, हमारी कटिया तो ऐसी ही है। आप मुझसे कैसी बातें कर रही हैं? जुबारिया कतरा कर अंदर जाने लगी। सकीना सामने आ गई। तो कैसी बातें करूं, एक बार अपने माँ बाप के बारे में नहीं सोचा। तोबा तोबा, ऐसी बदकिरदार और बदचलन बेटी तो पैदा होते ही मर जाना चाहिए। आप मेरे लिए इतने बुरे अल्फाज मत इस्तेमाल करें। गुस्से और बेबसी के एहसास से अधमुआ कर दिया। मुझे तो वो अल्फाज नहीं मिल रहे जो तेरे लिए इस्तेमाल करूं। जवानी संभाली नहीं जाती थी तो माँ बाप से कहती दो बोल किसी के साथ पढ़वा कर रुखसत करते। आप ना जाने क्या समझ रही हैं, हमने बहुत मजबूर होकर ये कदम उठाया है। जुबारिया की समझ में नहीं आ रहा था वो कैसे उस औरत से जान छुड़वाए। वो अंदर जाना चाहती थी, सकीना रास्ता रोके खड़ी थी। हम्म, मजबूरी, ये आजकल के लड़के जब मोहब्बत करते हैं तो लगता है जान देने लगे हैं, और जब जान देने की बारी आती है तो सबसे पहले छोड़कर भागते हैं। बस दो चार दिन दिल बहलाएगा और वो ऐसा नहीं है। जुबारिया के कानों से धुआं निकलने लगा था। कहा तो तेरे माँ बाप ने भी यही होगा कि हमारी बेटी ऐसी नहीं है। उनके मुंह पर कालक मल आई ना, किसी को मुंह दिखाने के काबिल कहाँ रहे होंगे। ये तो करीम है जो पैसों के लालच में पड़ गया, मैं होती तो मुंह काला करके घर से निकालती। वो ज़मीन पर थूकती अंदर कमरे में चली गई। सर्द आसमान तले खड़ी जुबारिया को लगा वो ज़मीन पर नहीं, उसके मुंह पर थूक कर गई है। रोशानी घर खाना लेने आई थी। साजदा के पास कॉलोनी की कुछ ख़वातीन बैठी देखकर सीधा किचन में घुस गई। वो किसी का सामना नहीं करना चाहती थी। लोग बीमार बाप से ज़्यादा जुबारिया के किस्से में दिलचस्पी रखते थे। कुछ देर में साजदा उन्हें फारिग करके किचन में आ गई। सालन तो मैंने बना दिया था। जी, अब्बू के लिए सूप और दलिया बनाना है। दानियाल की कोई कॉल आई? नहीं, अस्पताल भी नहीं आए।
आहिस्ते से कहकर वो दलिया का डब्बा खोलने लगी। अल्लाह अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, पता नहीं कहाँ कहाँ धक्के खा रहा है। वहाँ भर के बैठ गई। रोशाने शर्मिंदा सी हो गई। तुम खुद फ़ोन करके पूछ लेती। किया था, वो डांटने लगे कि दोबारा कॉल मत करना। अब वापस लाकर क्या करेगा? सारी दुनिया में इश्तेहार तो लग ही क्या है। अब तो एक ही दुआ है, अल्लाह करे निकाह कर लिया हो और फ़ायका अब से अपने घर में रख ले। रोशाने के अंदर कई सवाल कलबलाने लगे। तो क्या लड़की सिर्फ अपनी हया, वकार और किरदार की वजह से भारी होती है, वरना तिनके से भी ज़्यादा हल्की। और लड़का, ताई अम्मी, वो जो इस सारे अमल में बराबर का शरीक है, वो वापस आकर भी फिर से ज़िंदगी शुरू कर सकता है। और लड़की ताई अम्मी, इल्ज़ाम सिर्फ लड़की पर क्यों? जो जितना कीमती हो नुकसान उसी का ज़्यादा होता है, और जिसका नुकसान ज़्यादा हो मुहताज भी उसी को होना पड़ता है। अल्लाह बख्शे अब्बा मरहूम कहा करते थे, मर्द तो मिट्टी का बर्तन है, गिर कर टूट जाए तो फिर से तामीर हो जाए, मगर औरत, औरत तो बेशकीमत हीरा है, उसमें ज़रा सी लकीर भी आ जाए तो कीमत खो देगा, और टूट कर बिखर जाए तो कभी जुड़ेगा? हरगिज़ नहीं। छोड़े ताई अम्मी, ये इंसाफ तो ना हुआ। ना जाने क्यों बहस पे बहस की जा रही थी। तो जाकर अल्लाह से लड़ो, जिसने मर्द को चार शादियों की इजाज़त दे दी, औरत को नहीं दी। हद हो गई। आज की औरत कहती है कि मर्द को बेवफाई की इजाज़त है तो उसे भी होनी चाहिए। बेवफाई की इजाज़त ना मर्द को है ना औरत को। नाजायज़ ताल्लुकात अल्लाह की नज़र में मर्द के लिए जायज़ है ना औरत के लिए। मगर बेवफाई की मोहर किस पर लगती है? औरत पर, क्योंकि बच्चा औरत पैदा करती है, मर्द नहीं। रोशाने डर गई। उसे पहली बार साजदा को इतने गुस्से में देखा था। तुम लोगों का बस चले तो इस बात पर भी अल्लाह से अस्तग़फिरुल्लाह बहस शुरू कर दो। जब कायनात बनी थी तो पहले मर्द को क्यों बनाया? वो बोलते बोलते बाहर निकल गई। रोशाने ने अपने माथे पर आया पसीना साफ किया। बात कहाँ से निकल कर कहाँ जा खड़ी हुई थी। मेरी बात लिख ले, ये तुझे खराब कर देगा, फिर करेगा किसी शरीफ साथी से शादी। इसकी तो हो जाएगी, तू क्या करेगी? सारी उम्र घर से भागी हुई कहलाएगी। जाते जाते सकीना जो जहर उसके कान में खोल गई थी वो जुवारिया को नीलो नील कर गया था। रोते रोते वो बेहाल होने लगी और उसके आंसू समेटने वाला ना जाने कहाँ था। फिर वो खुद ही थक कर चुप हो गई। ना जाने कितना वक्त गुजरा। फिर Saim तेज़ी से अंदर आया। उसके हाथ में एक सुर्ख दुपट्टा था और चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। Saim उठ कर बैठ गई। आंखें शिद्दत गिरिया से सुर्ख हो रही थीं। से भी रोती रही हो? मैं डर गई थी, मुझे लगा तुम वापस नहीं आओगे।
पागल हो, इतनी बेएतबारी।
Saim, उसके लहजे में कुछ था जिसने Saim को चौंका दिया।
क्या बात है ज़ेबी, दिल में कोई बात, कोई खदशा है तो कह दो।
मुझे वापस जाना है। उसने तो फैसला ही सुना दिया। Saim शशदर सा रह गया। Saim हनूज़ चुप था। जुवारिया ने सर उठाकर उसे देखना चाहा तो नज़र सुर्ख दुपट्टे पर रुक गई। उसे सवालिया अंदाज में Saim को देखा।
बाहर करीम भाई मौलवी साहब और गवाहों के साथ आए हैं। हम वापस चले जाते हैं, मगर फ़ैसला कर लो, निकाह करके जाना है या निकाह के बगैर।
Saim ने दुपट्टा उससे करीब रखा और बाहर निकल गया। ज़ुबारिया तसबस के साथ दुपट्टे को देखे गई।
हाँ, मुझे लगता है मैंने उन्हें देखा है।
टूटी फूटी सड़क के किनारे खड़े उस शख्स ने मोबाइल में Saim की तस्वीर देखकर कहा तो दानियाल को लगा वो मंजिल के करीब पहुंच गया है। वो अकेला नहीं था। उसके दोस्त के बहनोई ए एस आई फ़िरोज़ शाह ने बहुत राजदारी के वादे के साथ अपने बंदे दौड़ा दिए थे। नसरीन ने जहाँ उन्हें देखा था वो और आसपास के इलाके उन्होंने चंद घंटों में छान मारे थे।
कहाँ कहाँ देखा था?
दानियाल बेताब हुआ।
मैं क्यों बताऊँ, तुम पुलिस वाले हो।
वो शख्स मशकूक हुआ।
यही समझ लो।
दानियाल ने जेब में हाथ डाला तो उसका शख्स का चेहरा चमकने लगा था और आसमान पर बिजली भी। ज़ुबारिया ने कलम हाथ में लेते हुए बेहद बेयकीनी और हैरत से सामने फैले निकाहनामे को देखा। पास खड़े Saim ने जोर से मुट्ठी भींची। बस चंद लम्हों का फासला था और ज़ुबारिया हमेशा के लिए उसकी होने जा रही थी। सुना है अपने आशिक के साथ घर से भाग गई थी। निकाह किया है या वैसे ही साथ रखा हुआ है? ज़ुबारिया ने कलबलाते ख्याल से नजरें चुराकर पहला साइन किया।
ऐसी बदकार और बदचलन बेटी को तो पैदा होते ही मर जाना चाहिए।
उसने दूसरा पत्थर खाकर साइन कर दिए।
तुम्हें इससे क्या, तुम तो सारे घर को मार कर निकली हो, अब पीछे मुड़कर क्यों देख रही हो? अब जाओ अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजारो, खुश रहो ना रहो, मगर हमसे राब्ता करने की ज़रूरत नहीं।
ज़ुबारिया ने घुटी हुई सांस निकाली और आखिरी साइन कर दिया। बाहर आसमान बरसने लगा था। करीम अपने दोस्तों की दावत बर्गर, चाय और मिठाई से करने लगा।
फाइनली फाइनली हमारा निकाह हो गया। मेरी छोटी सी दुल्हन, माय प्रिंसेस, हम एक हो गए हैं। अब कोई हमें अलग नहीं कर सकता।
मारे खुशी के Saim पागल होने लगा था। ज़ुबारिया खामोशी से सूट दुपट्टे के किनारे उधेड़ती रही। Saim उसके पास बैठा। ये तुम्हें खराब करके छोड़ देगा, फिर करेगा किसी शरीफ ज़ादे से शादी। ज़ुबारिया खुद में सिमट गई। क्या हुआ?
तुम मुझे खुश नहीं लग रही और मेरा दिल चाह रहा है तुम्हारे साथ बारिश में एक romantic सा डुएट हो जाए।
Saim, तुम मुझे छोड़ तो नहीं दोगे? Saim ने ताज्जुब से ज़ेबी के चेहरे पर उड़ती हवाइयाँ देखी। क्या ये मेरी गुर्बत से हाइफ है? वो ज़रा पीछे हटकर बैठ गया।
हाँ।
ज़ेबी का दिल धक से रह गया।
ये सारे पापड़ तुम्हें छोड़ने के लिए तो बेले हैं। इतनी स्टूपिड बातें क्यों करती हो यार? खुश क्यों नहीं हो? और मुझे देखो, मैं हवाओं में उड़ रहा हूँ। ये सर्द रात, बरसती बारिश, मैं और तुम, क्या हमें इसके अलावा भी कुछ चाहिए?
ज़ुबारिया ने ज़हन में खिलती बारिश को देखा, नम मिट्टी की खुशबू को महसूस करना चाहा, मगर उसकी सारी हसायात बर्फ़ हो गई थी। पता नहीं, अजीब बेचैनी सी है।
यकीन कर लो माय लव, अब तुम ज़ुबारिया Saim हो।
Saim ने अपने ठंडे हाथ ज़ुबारिया के गालों पर रखे। ज़ुबारिया ने झुरझुरी सी ली।
सर्दी हो रही है, मैं दरवाज़ा बंद कर दूँ?
Saim खड़ा हुआ। नहीं, ज़ुबारिया बेख्तियार बोली।
ज़ेबी, तुम मुझसे घबरा रही हो।
ज़ेबी होंठ काटने लगी। Saim को हंसी आ गई। Saim, निकाह हो गया है, चलो तुम्हारे घर चलते हैं। वो खड़ी हो गई। Saim की आंखों में शरारत चमकी। वो पास आया। ज़ेबी पीछे खिसकी, मगर Saim ने उसे ज़्यादा दूर जाने नहीं दिया।
तुम्हें निकाह से पहले डरना चाहिए था मिसेस।
ज़ुबारिया ने उसे दूर से धक्का दिया। मैंने कहा तुम्हारे घर चलते हैं।
तौबा है, तुमने तो निकाह होते ही पैंतरा बदल लिया।
वो नाराज़ होकर दरवाजे में जा खड़ा हुआ। पानी का फवार उसे भिगोने लगी।
ए अब्रे करम, आज इतना बरस इतना बरस कि हम जा ना सकें।
वो शरारत से गुनगुनाने लगा। ज़ेबी झुंझला गई। अब बारिश में क्यों भीग रहे हो?
तो क्या करूं, तुम तो कमरे में भी रुकने नहीं दे रही।
दोनों हाथ पुश्त पर बांध कर उसने दरवाजे से टेक लगा ली। तभी कमरे का इकलौता बल्ब बुझ गया। ये ये क्या हुआ? वो बौखलाई।
लाइट चली गई है मेरी जान।
इब्राहिम घर में बैठे क्या कर रहे हैं? फ़ाइका चिढ़ गई।
तो क्या करूं?
इब्राहिम ने गुस्से से फ़ाइका को देखा। सारे दिन की आवारी के बाद वो अब घर आए थे। मौसम इतना ख़राब है, पता नहीं कहाँ भटक रहा होगा।
उसे भटक ही लेने दो।
फ़ाइका चिढ़कर रोशाने का नंबर मिलाने लगी, मगर दूसरी तरफ भी कोई खबर ना थी। प्लीज़ रोशाने, जैसे इतला मिले ज़रूर बताना। दानियाल गुस्से में है, जज्बाती के कोई गलत कदम ना उठा ले। जी मैं बता दूंगी। रोशाने ने फ़ोन बंद किया। वो सरमद को सूप पिलाने की कोशिश कर रही थी, मगर उन्होंने बामुश्किल दो ही चम्मच लिए थे। सरमद की आंखों में सवालिया निशान था। रोशाने ने नफ़ी में गर्दन हिला दी। उन्होंने मायूसी से आंखें बंद कर ली। मैं घर कैसे जाऊँ Saim? वो तो मुझसे हर रिश्ता ख़त्म कर चुके हैं। कमरे में खूब अंधेरा था। वो दोनों चारपाई पर पास पास बैठे थे। कभी कभी बिजली चमकती तो अंदाज़ा होता कि बारिश का पानी कमरे के फर्श पर आने लगा था।
तब तुम घर नहीं जाओगी, मेरे साथ जाओगी। बाकी जो होगा मिलकर फेस करेंगे। तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ूंगा ज़ेबी।
करीम एकदम अंदर आया था। ज़ुबारिया डर के Saim के साथ जा लगी।
तुम दोनों अभी के अभी यहाँ से निकलो। क्या हुआ?
Saim घबरा कर खड़ा हुआ।
वो लोग तुम्हें ढूंढते हुए चौक तक पहुंच गए हैं, यहाँ तक भी पहुंच जाएंगे। जल्दी करो, निकलो, सोच क्या रहे हो? करीम, इतनी बारिश में हम कहाँ जाएंगे? सोचो अगर पुलिस यहाँ आ गई तो कहाँ जाएंगे? निकलो वरना अपने साथ साथ मुझे भी फंसाओगे।
उसने Saim को पकड़कर बाहर की तरफ धकेला।
वो तो शुक्र है मुझे किसी ने कॉल कर दी।
Saim ने मुड़कर ज़ुबारिया के खौफज़दा चेहरे को देखने की कोशिश की, मगर अंधेरा था।
आओ ज़ेबी।
उसके पास सोचने का वक्त नहीं था। उसने ज़ेबी का हाथ पकड़ा और घर से निकल गया। सर पर बरसता आसमान, पानी से भरी नीम पुख्ता गलियां, बारिश और वो भी सर्दियों की। तकदीर ने साबित किया था वक्त अभी भी उनके लिए नामेहरबान है।
भागते दौड़ते बेतरतीब कदम, ना जाने वो कहाँ से कहाँ निकल गए। सर्दी से दोनों के दांत बजने लगे थे। मैं और नहीं भाग सकती। Saim ने इधर उधर देखा और उसे लेकर एक दुकान के शेड तले आ गया। वो थर थर कांप रही थी और Saim के पास उसे महफूज रखने के लिए कुछ भी ना था। वो खुद ही उनका छाता बन गया। ज़ुबारिया ने आंखें खोलकर उसे देखा। बारिश Saim पर बरस रही थी। शेड उन्हें ढांपने में नाकाम था। हम भाग क्यों रहे हैं?
तुमने सुना नहीं वहाँ पुलिस आ गई थी?
हमारे पास निकाहनामा है। निकाहनामा जैकेट की अंदरूनी जेब में था।
ये सवाल वो बाद में करेंगे, पहले मार मार कर मेरी हड्डियां तोड़ेंगे कि लड़की को भगाया क्यों।
हम घर चलते हैं।
घर ही जाएंगे, पहले किसी से राब्ता तो कर लें।
अगर राब्ता ना हुआ तो यूं ही सड़कों पर ख़्वार होंगे। Saim के जवाब देने से पहले ही गाड़ी की तेज़ लाइट उन पर पड़ गई।